Hello everyone, welcome to A A online solution. मैं हूं अशफाक। तो आज मैं आपके लिए क्लास ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए उर्दू लाया हूं मैं सौ नंबर का, जिनका उर्दू सौ मार्क्स का है उनके लिए उर्दू है। और मैं सबसे पहले कोशिश कर रहा हूं कि जो भी ऑब्जेक्टिव सवाल हो पहले लेसन बाय लेसन ऑब्जेक्टिव सवाल मैं पहले क्लियर करूंगा, उसके बाद फिर सब्जेक्टिव सवाल आपको मैं अंडरस्टैंड करवाऊंगा और आपको बताऊंगा भी। ओके, तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव सवाल देखिए, ये नसर हिस्सा का है, नज़म हिस्सा के इसके बाद पढ़ेंगे। ओके, और ये आपका उर्दू सौ नंबर का है। अगर आप आप में से कोई भी पचास नंबर का भी हो तो मुझे कमेंट करके करेंगे, मैं मैं पचास नंबर का भी उर्दू क्वेश्चन बनाऊँगा। ओके, तो सबसे पहले यहाँ देखिए दर्स फर्स्ट है, एक इसका ये खाका है और इसके राइटर कौन है, जो नज़ीर की कहानी, ये लेसन का नाम है और मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग जो है वो राइटर है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहला सवाल यहाँ पे देखिए क्या होता है। मैंने इसको ऑप्शन नहीं किया हूँ, बस डायरेक्ट यहाँ पे आंसर बता दिया हूँ ताकि आप डायरेक्ट आंसर याद कर लो, ऑप्शन की फिर कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप आंसर जब आपको याद रहेगा तो तुरंत आप टिक आउट कर लीजिएगा। ओके, तो सबसे पहले यहाँ देखिए जो ये जो राइटर का नाम लिखा हुआ है, जो मुसन्निफ़ है, तो इनका नाम याद रखना बहुत ही अहम है। एग्जाम में आपको इस नाम से यानी कि राइटर का नाम जो है तीन चार क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। ओके, तो सवाल फर्स्ट है, किस शख्सियत की तहरीर तहरीरी तस्वीर पर कुशी को क्या कहते हैं? किसी शख्सियत की तहरीरी तस्वीर कुशी को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं जी खाका कहते हैं। ओके, नेक्स्ट दूसरा सवाल है, नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिनफ़ से था? यानी कि किस सिनफ़ से था, नावल से था या तो फिर गज़ल से था, इस तरह से आता है, तो मरसिया से था। तो ऑप्शन यहाँ पे नावल यहाँ पे रहेगा तो नावल यहाँ पे टिक करेंगे। नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ नावल से था। ओके, नेक्स्ट है, उर्दू का पहला खाका निगार कौन है? तो बहुत इंपॉर्टेंट ये सवाल है। उर्दू का पहला खाका निगार वो है फ़रहतुल्लाह बैग, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग भी इसको बोलते हैं। चौथा सवाल है, नज़ीर अहमद जेल में किसके उस्ताद थे? यानी कि जब ऑप्शन यहाँ पे दिया रहेगा नज़ीर अहमद जब कहानी पढ़ेंगे तो उसमें किसके उस्ताद थे, तो वो थे फ़रहतुल्लाह बैग के उस्ताद थे। ओके, नेक्स्ट पांचवा सवाल है, उर्दू का पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है? तो सबसे पहला खाका निगार तो फ़रहतुल्लाह बैग हो गए, लेकिन पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है? तो देखिए डॉक्टर नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़बानी। तो आई थिंक एक बार अगर आप इसको पढ़ लेंगे तो मेरे ख्याल से आप ऑप्शन देख करके टिक आउट ईजी से कर सकते हैं, कोई भारी दिक्कत नहीं है इसमें। ओके, नेक्स्ट है जी, फ़रहतुल्लाह बैग के साथ मदरसे में कौन था? तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ हो जाएगा मियाँ दानी। फ़रहतुल्लाह बैग के साथ मदरसे में कौन था? मियाँ दानी। सातवां सवाल है, नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़बानी का ताल्लुक़ किस सिनफ़ से है? तो सिनफ़ अभी बताया था कि वो क्या है, खाका है, है ना। नेक्स्ट है जी, आ, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग की शोहरत का दारो मदार किस मजमून पर है? ओके, यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग की जो शोहरत मिली है वो किस मजमून पर मिली है? तो वो आप आंसर होगा डॉक्टर नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़बान, यानी कि ये जो खाका लिखे थे उन्हीं के बाद जो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग की शोहरत बढ़ गई है। तौबतुन नसूह के मुसन्निफ़ कौन है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और हमेशा हर एग्जाम में देखने को मिलता है ये सवाल, तौबतुन नसूह के मुसन्निफ़ कौन है। आई थिंक जो क्लास टेंथ में भी बहुत सारा क्वेश्चन आपको टैली करने को मिलेगा और राइटर मिलेगा टैली, मुसन्निफ़ आपको टैली करेगा। तो नज़ीर अहमद जो है उनका राइटर तौबतुन नसूह के राइटर हैं। नेक्स्ट यहाँ आपका दसवां सवाल है, नज़ीर अहमद फ़रहतुल्लाह बैग के कौन थे? तो आप बता सकते हैं कि उस्ताद थे, चूँकि उन्हीं के पास पढ़ते थे। और नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई थी? तो आपको पता है नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा 1831 में हुई थी पैदाइश और हुई थी बिजनौर में, बिजनौर यूपी में पड़ता। ओके, नेक्स्ट है जी, नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ था? तो 1914 में नज़ीर अहमद का इंतकाल हुआ था और वो दिल्ली में हुआ था। तो यहाँ पे देखिए 12 सवाल इस लेसन से, इससे ज़्यादा objective question आपको नहीं पूछेगा इस लेसन से। तो बहुत सारे लेसन हैं, सौ नंबर वाला में कुछ लेसन है, नज़म का, नसर का हिस्सा है और 50 नंबर वाला में भी है। तो कुछ स्टूडेंट ऐसा है जो जिनका 100 नंबर भी उर्दू रहता है और 50 नंबर भी उर्दू रहता है, तो दोनों आपको पढ़ना होता है ना। तो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि किनका 100 है, किनका 50 है और किनका दोनों है, ताकि मैं जो है उसी के आधार पे इसको आ, आपको प्रोवाइड करूँगा। और हिंदी जिनका रहे, जिनका हिंदी अगर है तो वो भी मुझे कमेंट करके बताएंगे। हिंदी का भी पहले objective question पे, सबसे पहले मैं objective question पे फोकस करूंगा, उसके बाद मैं आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन धीरे धीरे आपको बताऊंगा। ओके, तो कैसे लगे आपको मेरी वीडियो? अच्छी लगी है तो लाइक का बटन दिख रहा है, आप वहां पे लाइक कर दीजिए और नए आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। That's all, thank you everyone, खुदा हाफिज़।